मान लो कि कभी इन फ्यूचर बिना किसी भनक के भारत पर चारों तरफ से एक साथ हमला हो जाए और एनिमी के मिसाइल्स, रॉकेट्स, टैंक और फाइटर जेट तेजी से भारत की ओर बढ़ रहे हों, पर इससे निपटने के लिए हमारी कोई भी तैयारी ना हो। लेकिन तभी एक तेज सी रोशनी आए और दुश्मन वहीं धरा का धरा रह जाए। सुनने में ये आपको किसी हॉलीवुड फिल्म का सीन लग रहा होगा, लेकिन अब ये रियलिटी है, क्योंकि भारत के पास बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी का एक हथियार है जिसे कहते हैं काली, यानी किलो एम्पेयर लीनियर इंजेक्टर। इसे बनाने का काम सन 1989 से चल रहा है और दो संस्थाओं बार्क और डीआरडीओ ने इसे मिलकर बनाया है। इसकी खासियत ये है कि ये ऐसी किसी भी चीज को नष्ट कर सकता है जिसमें इलेक्ट्रॉनिक चिप, सर्किट या फिर किसी भी तरीके की वायरलेस तकनीक हो। मतलब tank, missile, fighter jet, submarine और यहाँ तक कि सैटेलाइट भी इससे नहीं बच सकती। पर यह काम कैसे करता है? तो देखो, ये एक एनर्जी पैदा करने वाला डिवाइस है जो कुछ ही नैनो सेकेंड्स में हजारों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगों की बौछार करता है, जिससे कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस तुरंत खराब हो जाती है। और ये कितना सीक्रेट है इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि रक्षा मंत्री ने लोकसभा में भी इसके बारे में कुछ बताने से इनकार कर दिया।